नमस्कार साथियों, आज की इस क्लास में हम लोग हरियाणा सामान्य ज्ञान से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस देखेंगे और ये क्वेश्चन सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे, जहां आप देखिए हरियाणा से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और खासकर अगर आप लोग हरियाणा से हैं और हरियाणा के किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेंगे। इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेता है। एक बार पहले आप लोग हरियाणा को देख लीजिए। देखिए हमारे प्यारा भारत है और इसमें आप लोग हरियाणा देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कहाँ, ये है आपका हरियाणा है। और हरियाणा की राजधानी आप सभी को मालूम होना चाहिए कि चंडीगढ़ है और 1 नवंबर 1966 में इसे राज्य बनाया गया था। और यहाँ आप लोगों को 90 सीटें देखने को मिलेगी विधानसभा में, राज्यसभा में 5 सीटें हैं, लोकसभा में 10 सीटें हैं। और यहाँ का न्यायालय उच्च न्यायालय आपको पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय देखने को मिलेगा, ये चंडीगढ़ में आप लोगों को देखने को मिलेगा, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। इसकी सीमा राजस्थान, पंजाब और आप देखें हिमाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश और केंद्र शासित प्रदेश नई दिल्ली से लगती है, दिल्ली से, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। हरियाणा के किस नगर में महाभारत की रचना महर्षि वेदव्यास द्वारा की गई थी? बताइए, हरियाणा के किस नगर में महाभारत की रचना महर्षि वेदव्यास द्वारा की गई थी? एक कुरुक्षेत्र में। कहा? कुरुक्षेत्र में। देश की पहली सीएनजी ट्रेन कहां से चलाई गई थी? रेवाड़ी से। कहां से? रेवाड़ी से। हिंदुस्तान मशीन टूल्स कहां पर स्थित है? हिंदुस्तान मशीन टूल्स कहां पर देखने को मिलेगा? पिंजौर में। हरियाणा और उच्च न्यायालय पंजाब उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? ये 1966 में हुई थी। और आपको बता दूं कि देखिए पंजाब की राजधानी भी चंडीगढ़ आपको देखने को मिलती है, हरियाणा की राजधानी भी चंडीगढ़ देखने को मिलती है और चंडीगढ़ एक केंद्र शासित प्रदेश भी है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और हरियाणा और पंजाब के बीच चंडीगढ़ को लेकर विवाद भी बना हुआ है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कागज और प्लाईवुड उद्योग के लिए हरियाणा का कौन सा जिला प्रसिद्ध है? यमुना जिला। कौन सा? यमुना जिला। ऐतिहासिक स्मारक राय मुकुंद दास का छत्ता या वीरवल का छत्ता कहां पर आपको देखने को मिलेगा? ये नार नार लॉन में लॉन में देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले में चैत्र चौदस का मेला लगता है? तो ये कुरुक्षेत्र में लगता है। कहां? कुरुक्षेत्र में लगता है।
सुप्रसिद्ध कवि सूरदास का जन्म हरियाणा में कहाँ हुआ था? सीही में, ये फरीदाबाद में पड़ता है। हरियाणा के किस स्थान पर सम्राट अशोक का टोपरा स्तंभ मूल रूप से था? तो ये अंबाला में था। कहाँ? अंबाला में। विशाल हरियाणा पार्टी किसके द्वारा बनाई गई थी? विशाल हरियाणा पार्टी किसके द्वारा बनाई गई थी? राव बीरेंद्र सिंह के द्वारा। किसके? राव बीरेंद्र सिंह के द्वारा। ठीक है। हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड की स्थापना कब हुई थी? हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ उनहत्तर में, भिवानी में। वैज्ञानिक उपकरण बनाने के लिए हरियाणा का कौन सा जिला प्रसिद्ध है? ये आपको अंबाला देखने को मिलेगा। हरियाणवी भाषा में लिखा गया पहला उपन्यास कौन था? झाड़ू फिरी। ठीक है। हेमचंद किस नगर के मूल निवासी थे? हेमचंद किस नगर के मूल निवासी थे? ये रेवाड़ी के थे। हिसार व झांसी के किस सेना नायक ने हांसी हांसी के दुर्ग को जीता था? ये जाटवा ने। ठीक है। 2011 की जनगणना के अनुसार यहाँ का लिंगानुपात आप लोगों को बताना है। क्या बताना है? लिंगन लिंगानुपात बताना है। किसका? हरियाणा का। और आप सभी जानते हैं कि केरल का सबसे अच्छा लिंगानुपात है। क्या है सबसे अच्छा आपको देखने को मिलेगा कहाँ का? केरल का। और आप देखिए सबसे बुरी स्थिति में आपका बना हुआ है हरियाणा का। एट सेवन नाइन यानी कि आठ सौ उन्यासी आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। अब आपके मन में ये भी आ रहा होगा कि केरल का कितना है, तो आप लोग देखेंगे दस सौ चौरासी है। यानी कि कहने का मतलब ये होता है कि आप देखिए एक हज़ार पुरुषों पर कितनी महिलाएं हरियाणा में? आठ सौ उन्यासी। ठीक है, आठ सौ उन्यासी। और वहीं अगर आप लोग केरल देखें, केरल देख लीजिए map में, एक केरल है, तिरुवनंतपुरम इसकी राजधानी है। इसका कितना है? दस सौ चौरासी, यानी कि एक हज़ार पुरुषों पर दस सौ चौरासी महिलाएं यहाँ देखने को मिलेंगी संख्या। हरियाणा का सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है? भीम पुरस्कार है। योगेश्वर दत्त किस खेल खेल से संबंधित हैं? कुश्ती से। और आप देखिए हरियाणा में अधिकतर अधिकतर खिलाड़ी आप कुश्ती पहलवानी ही करते देखने को मिलेंगे। हरियाणा के किस जिले में रजिया बेगम का मकबरा है? कैथल में। गुरु तेग बहादुर शहादत देने दिल्ली जाते समय रास्ते में तेरह दिन किस पवित्र स्थल पर रुके थे? गुरुद्वारा लाखन माजरा स्थान पर। हरियाणा भारत के कौन से राज्य के रूप में अस्तित्व में आया था? सत्रहवें राज्य राज्य के रूप में। ठीक है।
इब्राहिम लोदी का मकबरा हरियाणा में कहाँ है? पानीपत में आपको देखने को मिलेगा। संविधान के किस संशोधन द्वारा हरियाणा राज्य का गठन किया गया था? सत्रहवें। कौन से वे? सत्रहवें। सर्वेश्वर महादेव मंदिर किस जिले में स्थित है और इसे किसने बनवाया था? कुरुक्षेत्र में बाबा सेवरनाथ ने बनवाया था इसे, ठीक है। हरियाणा साहित्य अकादमी का गठन कब हुआ था? 9 जुलाई 1970 को। और देखिए कोई क्वेश्चंस अगर गलत हो जाता है तो उसका आंसर आप लोग नीचे लिख दिया करिएगा सुधार करके, ठीक है। गिद्ध संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र हरियाणा में कहाँ स्थित है? पिंजौर में, पंचकुला में आपको देखने को मिलेगा। हरियाणा में मच्छर प्रजनन केंद्र कहाँ देखने को मिलेगा? कुरुक्षेत्र की भोर सैदा में। क्षेत्रफल की दृष्टि से हरियाणा का भारत में कौन सा स्थान है? क्षेत्रफल की दृष्टि से 21वां स्थान है। और आपको बता दूं कि पहले नंबर पर कौन सा है? राजस्थान है। कौन सा? राजस्थान है। राजस्थान की राजधानी जयपुर है। हरियाणा से इसकी सीमा भी लगती है, तो क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य है। हरियाणा के दक्षिण क्षेत्र में स्थित पहाड़ियां पहाड़ियां और निम्न में से किसका हिस्सा है? अरावली पहाड़ियों का। ऑनलाइन जन शिकायत दर्ज करने कराने वाला भारत का पहला राज्य कौन था? ये आप देखेंगे हरियाणा देखने को मिलेगा। हरियाणा के किस जिले में चौधरी देवीलाल विश्वविद्यालय स्थापित किया गया है? सिरसा में। कहाँ? सिरसा में। पहली बार राष्ट्रपति शासन हरियाणा में कब लगा था? 1967 में। 1967 में। स्वतंत्रता सेनानी लाला लाजपत राय ने हरियाणा राज्य की किस स्थान को अपना राजनीतिक और सामाजिक कार्यक्षेत्र बनाया था? हिसार को। हिसार को। हरियाणा में राजदूत मोटरसाइकिल फैक्ट्री कहां पर स्थित है? ये फरीदाबाद में आपको देखने को मिलेगी। कहां? फरीदाबाद में। सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान हरियाणा के किस शहर में है? ये गुड़गांव में आपको देखने को मिलेगा। हरियाणा में धर्मनगरी किस किस जिले को कहा जाता है? कुरुक्षेत्र को कहा जाता है। Cement corporation of India Haryana के किस जिले में देखने को मिलेगा? चरी चरखीदा दादरी, ठीक है, 1981 में। सर छोटू राम का जन्म कहाँ और कब हुआ था? एक गढ़ी सांपला में और 24 नवंबर 1981 में। भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय कहां पर आपको देखने को मिलेगा? ये खानपुर कला सोनीपत में देखने को मिलेगा। हरियाणा में रामायण के श्लोक कहां से प्राप्त हुए हैं? ये नाचरखेड़ा भिवानी से, तो ये भी याद रखिएगा। ग्राम सेवक समाचार पत्र किसने निकाला था? 1936 में लाला हरदेव सहाय ने, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। हरियाणा के सबसे पहले सूफी संत कौन थे? शेख मोहम्मद तुर्क। हरियाणा में किस वर्ष में सभी गांव तक बिजली पहुंच गई थी? 1970 में। शीश महल हरियाणा के किस शहर में आपको देखने को मिलेगा? फारूक नगर गुरुग्राम में। सरस्वती नदी की सहायक नदी कौन सी है? मारकंडा नदी।
हरियाणा में सिंचाई विभाग का मुख्यालय कहाँ देखने को मिलेगा? ये पंचकूला में देखने को मिलेगा। Railway वर्क्स ऑफ हरियाणा के किस शहर में आपको देखने को मिलेगा? जगाधरी में देखने को मिलेगा। महात्मा गांधी तापीय विद्युत परियोजना कहां पर देखने को मिलेगी? झज्जर में। करनाल का प्रमुख खनिज पदार्थ क्या है? सोरा। और आप देखेंगे कि दक्षिण हरियाणा की प्रमुख नदी क्या है? ये साहिबी नदी। लाट की मस्जिद किसने और कहां बनवाई गई थी? ये फिरोज फिरोज शाह तुगलक ने हिसार में, हरियाणा में ही। खरीफ की फसल को क्या कहा जाता है? सावनी फसल। यहाँ भाखड़ा डैम प्रोजेक्ट का जन्मदाता किसे माना जाता है? चौधरी छोटू राम को। चौधरी छोटू राम को। ये याद रखिएगा, बताया था ना आपको कि कई बार गलती हो जाती है। देखिए अब चौधरी छोटू का जन्म 24 नवंबर 1881 में हुआ था। अभी हम लोगों ने कितना बता दिया इसे, अठारह सौ इक्यान, देखिए 1881 में हुआ था, 24 नवंबर 1881। कभी-कभी इस तरह की गलती हो जाती है, अगर आपको मालूम चला करे तो थोड़े विस्तार से आप लोग नीचे लिख दिया करिएगा। कोशिश तो यही रहती है कि सही ही बताया जाए, फिर भी इंसान हूँ। और 9 जनवरी 1945 को इनकी डेथ हो गई थी, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। यूनियनिस्ट पार्टी से भी जुड़े हुए थे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, हरियाणा में हरियाणा में सर्वाधिक पक्की सड़कों का घन घनत्व कहाँ पर आपको देखने को मिलेगा? अंबाला में। कलेसर राष्ट्रीय उद्यान किस चीज के लिए प्रसिद्ध है? लाल जंगली मुर्गी के लिए। फीसेट प्रजनन केंद्र कहाँ पर देखने को मिलेगा? पंचकूला के मोरनी में ये आपको देखने को मिलेगा। यह हरियाणा नगर निगम का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? फरीदाबाद। चिंकारा संरक्षण और प्रजनन केंद्र की स्थापना कहाँ पर की गई? रेवाड़ी में। हरियाणा उदय के नाम से कौन सी बस सेवा प्रारंभ की गई? सीएनजी बस सेवा। मुर्रा भैंस को कहा जाता है काला सोना। आप देखते हैं कि हरियाणा में अच्छे लोग पालते भी हैं भैंस, हरियाणवी भैंस आप लोगों ने सुना होगा। माता शीतला का मंदिर हरियाणा के किस शहर में देखने को मिलेगा? गुड़गांव में।
हरियाणा में बाट, बाट, बाटा जूता बनाने की कंपनी कहाँ है? फरीदाबाद में। आप लोग कहते हैं ना कि बाटा का जूता पहन रहे हैं, तो उसी की बात हो रही है। सबसे अधिक गन्ने का उत्पादन हरियाणा के किस जिले में किया जाता है? यमुनानगर में। यमुना नदी का उद्गम स्थल कौन कौन सा है? यमुनोत्री उत्तराखंड से आप देखेंगे निकलती है। चौधरी देवीलाल का जन्म हरियाणा के किस जिले में हुआ था? ये आप देखेंगे कि सिरसा में हुआ था। कहाँ हुआ था? सिरसा में हुआ था। और आपको मालूम है एक बात कि हमारे फॉर्मर डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं। और आप देखें 25 सितंबर 1915 में इनका जन्म हुआ था और 6 अप्रैल सन 2001 में इनकी डेथ हो गई थी। राष्ट्रीय लोकदल से जुड़े हुए थे। आधुनिक हरियाणा का निर्माता किसे कहा जाता है? चौधरी बंसीलाल को। सूरज कुंड का निर्माण किसने करवाया था? सूरजमल ने। दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाला अंतिम हिंदू शासक कौन था? हेमचंद। के यू के यूनिवर्सिटी हरियाणा में कहाँ देखने को मिलेगी? कुरुक्षेत्र में। कहाँ? ये कुरुक्षेत्र में आप लोगों को देखने को मिलेगी के यू के यूनिवर्सिटी। कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी के नाम से भी आप लोग इसे जानते हैं, ठीक है। हरियाणा के कौन से जिले में राष्ट्रीय शब्द शोध केंद्र है? हिसार में देखने को मिलेगा। कहाँ? हिसार में आप लोगों को देखने को मिलेगा। वीर शिकारगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य हरियाणा के किस जिले में है? पंचकूला में है। वीर बाज बीरवा राजीव अभ्यारण्य कहाँ है? ये आप देखेंगे कि जिंद में देखने को मिलेगा। बाटा जूता बनाने की फैक्ट्री में हरियाणा में कहाँ देखने को मिलेगी? फरीदाबाद में। हरियाणा में सबसे अधिक कौन सी फसल की खेती की जाती है? ग्लैडियोलस की। हरियाणा राज्य में चमड़ा उद्योग किस जिले में है? ये फरीदा फरीदाबाद में ही देखने को मिलेगी। पेपर सिटी के नाम से किसे जानते हैं? यमुनानगर को। हरियाणा में शराब बंद कानून कब समाप्त किया गया था? एक अप्रैल उन्नीस सौ अंठानवे में। और आप देखिए सबसे ज्यादा कमाई होती है शराब से किस राज्यों की। हरियाणा के पहले एडवोकेट जनरल कौन थे? बाबू आनंद स्वरूप। कौन? बाबा बाबू आनंद स्वरूप। पंचवटी मंदिर हरियाणा में कहाँ देखने को मिलेगा? पलवल में। पंचमुखी मंदिर कहाँ देखने को मिलेगा? ये आप देखेंगे यमुनानगर में। हरियाणा की सर्वाधिक सफलतम फिल्म कौन सी है? चंदावल उन्नीस सौ चौरासी में। हरियाणा में मशीनों की कल पुर्जे और एवं शराब का निर्माण कहाँ पर होता है? ये यमुनानगर में आपको देखने को मिलेगा। 1920 में डिविजनल कॉन्फ्रेंस के सचिव कौन थे? पंडित नेकी राम।
माजी साहब गुरुद्वारा कहाँ पर देखने को मिलेगा? ये आपको कैथल में देखने को मिलेगा। कहाँ? कैथल में। हरियाणा की सबसे प्राचीन और प्रमुख नहर कौन सी है? पश्चिमी यमुना नहर। जाट गजट समाचार पत्र किसके द्वारा प्रकाशित किया गया था? छोटू राम के द्वारा। हरियाणा के कौन से जिले में प्रसिद्ध अभिनेत्री परिणीति चोपड़ा का जन्म हुआ था? ये अंबाला में। लाला लाजपत राय का संबंध कौन से जिले था से था? हिसार से। हरियाणा में एटलस साइकिल उद्योग कहां पर देखने को मिलेगा? ये सोनीपत में देखने को मिलेगा। शीतला माता का प्रसिद्ध सबसे पुराना मंदिर कहां देखने को मिलेगा? ये गुड़गांव में देखने को मिलेगा आपको। हरियाणा के पहले राज्यपाल धर्मवीर का कार्यकाल कितने समय का रहा था? लगभग सात महीने का। सुप्रसिद्ध धार्मिक पुस्तक महाभारत की रचना हरियाणा के किस जिले में हुई थी? एक कुरुक्षेत्र में। हरियाणा के किस जिले में वार्षिक वर्षा सबसे कम होती है? दक्षिण पश्चिम भाग में। पानीपत की दूसरी लड़ाई ये पंद्रह सौ छप्पन में हुई थी। पहली लड़ाई कब हुई थी पानीपत की? ये आप लोगों को बताना है। पानीपत हरियाणा में एक जगह देखने को मिलेगी, वहीं हुई थी, होती है लड़ाई, ठीक है, ये सब तीनों आपकी वहीं हुई थी। हरियाणा के कौन से नगर की चर्चा चीनी यात्री हैनसंग हैनसांग द्वारा लिखी गई पुस्तक में मिलती है? ये थानेसर की। नर नारायण गुफा कहां पर देखने को मिलेगा? यमुना नगर में। प्रसिद्ध भूतेश्वर महादेव मंदिर कहां पर देखने को मिलेगा? ये जींद में देखने को मिलेगा। हरियाणा की किस दिशा में यमुना नदी बहती है? पूर्वी दिशा में। हरियाणा का राजकीय पेड़ कौन सा है? पीपल का पेड़ आपको देखने को मिलेगा। किसका? पीपल का पेड़ देखने को मिलेगा। किस उत्सव के समय प्रसिद्ध घोड़ा नृत्य किया जाता है? शादी उत्सव पर। कौन से सिख गुरु स्वयं को सच्चा बादशाह के नाम से पुकारते थे? गुरु हरगोविंद सिंह। हरियाणा में लोकसभा और राज्यसभा की कुल सीटें कितनी हैं? दस सीटें आपको लोकसभा में देखने को मिलेगी, पांच राज्यसभा में देखने को मिलेंगी। और पीछे बता चुका हूं, आप बताइए कि विधानसभा में कितनी सीटें हैं। फतेहाबाद जिला हिसार जिले से कब अलग हुआ था? ये पंद्रह जुलाई उन्नीस सौ संतानवे को। पंचकूला, मोहाली, चंडीगढ़ को अन्य किस नाम से जानते हैं आप लोग? ट्राई सिटी के नाम से। हरियाणा के किस जिले में मारुति सुजुकी का भारत में सबसे पहला कारखाना स्थापित किया गया था? मानेसर में, गुड़गांव में। पानीपत की पहली लड़ाई कब हुई थी? 1526 में। देख लीजिए, आपसे जो पीछे क्वेश्चंस पूछा था उसका आंसर मिल गया आपको। और तिथि कब हुई ये आप बताइए। माधोगढ़ की पहाड़ियां किस जिले में स्थित हैं? महेंद्रगढ़ में देखने को मिलेंगी। हरियाणा का राजकीय पशु ब्लैक बक आपको देखने को मिलेगा। महाराजा अग्रसेन का संबंध किस नगर से है? अगहोवा से है। हरियाणा के कौन से जिले का मुख्यालय नारनौल है? ये महेंद्रगढ़ का है। बाबा रामदेव के गुरु गुरु थे आचार्य बलदेव।
आचार्य बलदेव। सुल्तानपुर झील कहाँ पर देखने को मिलेगी? गुड़गांव के फर्रुख नगर में। हरियाणा की सबसे प्रसिद्ध एक बड़खल झील का निर्माण कौन से सन में और कहाँ पर हुआ था? फरीदाबाद में उन्नीस सौ सैंतालीस में। और आप सभी जानते हैं कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हम लोग आज़ाद भी हुए थे। हरियाणा में पुरुषों के द्वारा पहनी जाने वाली टोपी को क्या कहते हैं? खंडवा। किस जिले में नाथूराम गोडसे को फांसी दी गई थी? अंबाला में। हरियाणा विकास पार्टी के संस्थापक कौन थे? चौधरी बंसीलाल। चौधरी बंसीलाल। नाथूराम, अगर हम गोडसे की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि गांधी जी को गोली मारी थी, सभी जान मालूम होगा। 19 मई 1910 को इनका जन्म हुआ था। 15 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को सेंट्रल जेल अंबाला में इन्हें फांसी दी गई थी। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो ये कुछ आपकी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हो गए और उनके आंसर हो गए। एक से दो बार आप लोग पढ़िए, आराम से निकल जाइएगा। और आप देखते हैं कि वन लाइनर में एक क्वेश्चंस पूछ लेता है, उसका नीचे आपको चार ऑप्शन दे देता है। तो उसी तरह के आपको जब आंसर मालूम होगा तो कितने भी ऑप्शन दे और या ऑप्शन ना दे, आप लोग आसानी से उसका चिन्ह लगा पाएंगे, गोला भर पाएंगे। ठीक है, एक क्लासें लेते रहेंगे आने वाले समय में भी आपकी हरियाणा सामान्य ज्ञान से संबंधित। ठीक है, और भी कुछ सुझाव हो, कुछ सवाल हो आपके, तो आप लोग ज़रूर बता सकते हैं, उन पर भी हम लोग बात करते रहेंगे।